हम बात कर रहे हैं सूर्य की संरचना की। हम किसकी बात कर रहे हैं? सूर्य की संरचना को हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। अगर हम सूर्य की संरचना की बात करते हैं तो सूर्य में जो है छह परतें हमें देखने के लिए मिलती हैं। उन परतों में सबसे आंतरिक परत जो है हमारी वो कोर हो जाती है, जिसमें नाभिकीय संलयन की क्रिया होती है, अर्थात ऊर्जा का निर्माण होता है, है ना। हाइड्रोजन के एटम जो है हीलियम में कन्वर्ट होते हैं, नाभिकीय संलयन होता है। उसके बाद एनर्जी कोर से निकलकर बाहर की ओर चलती है। सबसे पहले वो विकिरण मंडल वाली परत से चलती है, जहां पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के रूप में आगे बढ़ेगी। फिर संवहन मंडल में पहुंचेगी, जहां पर कुछ कोशिकीय पिंड होते हैं, है ना, सेल बॉडी होती है, उनमें एनर्जी ट्रांसफर होती है। उसके बाद ऊर्जा photosphere में आती है और लगातार इसका तापमान कम होता है। photosphere का तापमान अपेक्षाकृत कोर के कंपैरिजन में कम हो जाता है, ठीक है। photosphere जो है सूर्य की दिखाई देने वाली परत भी है, यानी कि सूर्य की वो परत हमें दिखाई देती है photosphere, जिसको हम प्रकाश मंडल कहते हैं। इस परत में सौर कलंक यानी कि सन स्पॉट भी पाए जाते हैं। उसके बाद वर्णमंडल आता है, जिसको सूर्य का वायुमंडल कहते हैं। उसके बाद सूर्य की सबसे बाहरी परत कोरोना होती है, जिससे एक्स रे का एमिशन होता है, ठीक है। जो वर्णमंडल और कोरोना वाली लेयर है, वो लेयर हमें पूर्ण सूर्य ग्रहण के समय डायमंड रिंग के रूप में दिखाई देती है। तो ये सूर्य की संरचना थी। ये वर्णमंडल हो गया हमारा, ठीक है भाई, ये कोर हो गया हमारा, ये संवहन मंडल हो गया हमारा, कौन सा हो गया, संवहन मंडल हो गया, ठीक है, क्लियर। तो छह परतें हमें देखने के लिए मिल जाती हैं। कोई दिक्कत किसी को भी यहां तक बोलिए। देखो जैसे मान लीजिए सूर्य गर्मी में हम लोगों को फूंक देता है, तो फिर आप जिंदा कैसे हैं, है ना भाई। कार्बन डाइऑक्साइड एसी लगाओगे घर में तो एसी से जो गैसें निकलेंगी, ठीक है भाई, और मतलब पॉल्यूशन करोगे बहुत ज़्यादा तो क्या होगा, यही होगा ना, फूकेगा ही, वो बेचारा क्या करे, ठीक है। कन्वेक्टिंग लेयर का जो प्रोसेस है, एनर्जी रिलीज होता है, उसको इंग्लिश में बोल दीजिए। एक, एक मिनट, देखो इसको यहाँ ऐसे समझ लीजिए, कन्वेक्टिंग जोन में, कन्वेक्टिंग जोन में जितना भी मैटर होता है, कन्वेक्टिंग जोन की अगर बात करेंगे, उसमें जितना भी मैटर यानी कि पदार्थ होता है, उसमें जितना भी मैटर यानी कि पदार्थ होता है, तो समझना, वो पदार्थ में क्या होती है, यहां से जो एनर्जी रिलीज होती है उसमें एक साइक्लिक मोशन होने लगती है, एक साइक्लिक मोशन होने लगती है जिसको कन्वेक्शनल करंट हम कहते हैं। उस कन्वेक्शनल करंट की वजह से ये एनर्जी रिलीज होती है, तो उसको हम संवहन की क्रिया बोलते हैं। संवहन की क्रिया को, है ना, प्रोसेस ऑफ कन्वेक्टिंग इसको कहा जाता है। प्रोसेस ऑफ, प्रोसेस ऑफ कन्वेक्टिंग इसको कहा जाता है।